हेलो दोस्तों, welcome to my channel. तो free fire के इस वाले अपडेट में फिर से होने वाला है Weapon Adjustment. तो कौन सी गन में क्या एडजस्टमेंट होगा इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। उससे पहले आपको इस वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन है उसको दबाकर पर सेट कर लेना है। अपडेट के बाद में आप अपनी ओक गन को भी अपग्रेड कर पाओगे, वो भी बिना किसी चिप के। जी हाँ दोस्तों, आपको कोई भी चिप की जरूरत नहीं पड़ने वाली। जैसे कि आपने Advance server में देखा होगा, ओक को अपग्रेड करने के लिए आपको ओक लेकर खेलना होगा और ओक से आपको डैमेज देना होगा एनिमीज को। अब कितना डैमेज देना होगा जब आपकी अपग्रेड होगी गन, तो आपको 200 का अगर डैमेज देते हो तो फर्स्ट लेवल में अपग्रेड हो जाएगी, 400 का डैमेज देने पे सेकंड लेवल में अपग्रेड हो जाएगी और 800 का डैमेज देने पे आपकी जो ओक गन है थर्ड लेवल में अपग्रेड हो जाएगी। प्लाज्मा गन में भी रीवर्क होने वाला है, यानी कि प्लाज्मा गन हमारी रिटर्न आने वाली है। तो प्लाज्मा एक्स नाम से आपको एयरड्रॉप के अंदर देखने को मिल जाएगी बी आर रैंक में। और ये जो बी आर रैंक का नया सीजन है उसी में आपको प्लाज्मा एक्स दिखने वाली है, अपडेट के बाद में नहीं देखने को मिलेगी। प्लाज्मा एक्स की खासियत क्या होगी, जैसे जैसे ये गर्म होगी, जैसे जैसे चार्ज होती जाएगी, मतलब कि डिस्चार्ज होती जाएगी, वैसे वैसे इसका रेट ऑफ फायर और डैमेज इंक्रीज होता जाएगा। अब बात करते हैं कुछ Weapon Adjustment की। तो बीजोन में यहाँ पे डैमेज को 10% माइनस किया जा रहा है और उसकी जो मैगजीन है उसको 30 से घटाकर 25 किया जा रहा है, यानी कि 25 किया जा रहा है। तो बीजोन को थोड़ा सा नर्फ किया जा रहा है इस वाले अपडेट में। बीजोन के साथ में भी Trogon को भी यहाँ पे नर्फ किया जा रहा है, इसके डैमेज को माइनस आठ परसेंट किया जा रहा है और रेंज को भी माइनस पाँच परसेंट कम किया जा रहा है। चार्ज बस्टर को अभी के टाइम पे उठा के कोई भी चलाना चालू कर देता है, मतलब कि जिसको नहीं चलाना आता वो भी चलाता है, क्योंकि इसका डैमेज वगैरह काफ़ी ज़्यादा है। तो अपडेट के बाद में इसको कम किया जाएगा, इसका डैमेज को माइनस दस परसेंट कम किया जाएगा, मैक्स चार्ज ड्यूरेशन को भी माइनस पच्चीस परसेंट कम किया जाएगा और मूवमेंट स्पीड को माइनस पाँच परसेंट कम किया जाएगा। और जो फुल चार्ज करने के टाइम में उसको प्लस ट्वेंटी फाइव परसेंट किया जा रहा है, मतलब कि काफ़ी ज़्यादा नर्फ कर दिया जाएगा चार्ज बस्टर को। अगर आपको चलाना नहीं आता तो फिर आप चार्ज बस्टर मत ही चलाना, क्योंकि इसमें आप काफ़ी ज़्यादा नर्फ कर दिया जाएगा। डबल वेक्टर का एक टाइप पे जो खौफ था ना, अब वो खौफ नहीं रहा है, कोई भी डबल वेक्टर यूज़ करना पसंद नहीं करता था। इस अपडेट में डबल वेक्टर को वापस से थोड़ा सा बफ किया जाएगा। यहाँ पे इसकी जो मैगजीन है उसको बीस से प्लस करके ट्वेंटी थ्री यानी कि तेईस करने वाले और एक्यूरेसी को प्लस पाँच परसेंट करने वाले और इसकी रेंज भी बढ़ाई जाएगी, फिफ्टीन परसेंट तक इसकी रेंज और इंक्रीज कर दी जाएगी। और अगर आप सिर्फ एक ही वेक्टर चलाते हो यानी कि सिंगल वेक्टर चलाते हो तो वहाँ पे आपको इतना ज़्यादा इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ उसमें भी जो मैगजीन है बीस से प्लस करके तेईस कर दी गई है। इस अपडेट में एम पी फाइव को भी बफ किया जा रहा है। वैसे तो तीसरे लेवल की एम पी फाइव जो रहती है वो काफ़ी अच्छी चलती है, लेकिन फिर भी आपको और डैमेज आठ परसेंट प्लस देखने को मिलने वाला, जो कि काफ़ी अच्छी बात है अगर आप एक एम पी फाइव यूजर हो तो। लॉन्ग रेंज की गन में ज़्यादा कुछ चेंज नहीं हो रहा है, केवल पैराफेल में जो मैगजीन है उसको अठारह से प्लस करके बीस किया जा रहा है और स्कोप इन करने की स्पीड को दस परसेंट प्लस किया जा रहा है। तो पैराफेल में बहुत हल्का सा चेंज हो रहा है। तो अब आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना कि आपकी फेवरेट गन कौन सी है बी आर रैंक के अंदर।